जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel anokha Andazz में। तो इस वीडियो में हम लोग Line Graph के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं, Line Graph होता क्या है। तो Line Graph बनाने से पहले हम लोग समझ लेते हैं कि इसमें सिंपली दो एक्सेस रहता है, यानी कि एक एक्स एक्सेस हमारा रहेगा और एक वाई एक्सेस रहेगा। बीच में यहाँ जीरो रहेगा और इधर और इधर हम लोग वैल्यूज पुट कर देंगे जो भी हमारा दिया हुआ रहेगा। तो सिंपली हम लोग को ऐसा ही एक Line Graph बनाना है। तो हम लोग यहाँ पर देखेंगे, हम लोगों को कुछ डाटा दिया हुआ है। इस फॉलोइंग डाटा के बेसिस पर ही हम लोगों को अपने Line Graph को बनाकर तैयार करना है। तो यहाँ पर हम लोग को ईयर दिया हुआ है। ईयर जो है हमारा 1901 से लेकर 2001 तक का दिया है और पॉपुलेशन दिया है जो कि करोड़ में दिया हुआ है। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे 1901 का पॉपुलेशन है 23.83 करोड़, वैसे ही 1911 का पॉपुलेशन है 25.21 करोड़। ऐसे ही करके हमारा अगर देखते हैं तो 201 का पॉपुलेशन दिया है 102.87 करोड़। ठीक है, तो ये हो गया। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग एक कैलकुलेशन टेबल स्टार्ट करेंगे, क्योंकि हम लोग देखेंगे यहाँ पर जो डाटा दिया है हमारा वो करोड़ में है और करोड़ में हम लोग अगर यहाँ पर रिप्रेजेंट करेंगे तो वो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। इसीलिए हम लोग अब यहाँ पर क्या करेंगे, इसका कैलकुलेशन टेबल बनाएंगे। तो मैंने यहाँ पर लिखा है सिंपली कैलकुलेशन टेबल पर Line Graph, यानी कि Line Graph के लिए हम लोग एक कैलकुलेशन टेबल बना रहे हैं। तो यहाँ पर जो डाटा दिया था ईयर का उसको हम सिंपली यहाँ पर लिख देंगे। फिर जो पॉपुलेशन का डाटा दिया था इन करोड़ में उसको भी हम लोग यहाँ पर सिंपली लिख देंगे। इसके लिए हम लोग को एक स्केल बनाना पड़ेगा और स्केल कैसे लिया जाता है आप लोग सब जानते हो, तो लेकिन मैं फिर भी एक बार बता देती हूँ। हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर सबसे हाईएस्ट जो डाटा आ रहा है हमारा वो ये है, यानी कि 102.87 जो है वो सबसे हाईएस्ट नंबर है जितना भी पॉपुलेशन हमारा यहाँ पर गिवन है। तो हम लोगों को ऐसा स्केल लेना है जिसमें 102.87 जो है वो कवर हो जाए। अगर हम लोग मान लेते हैं स्केल 8 लेते हैं, यानी कि 1 सेंटीमीटर is equal to 8 centimetre लेते हैं अगर, तो हम लोग अगर 10 करके लेंगे तो फिर हमारा, या 11 करके लेंगे तो वो तो 80 में ही कवर हो जाएगा। तो ये स्केल यानी कि हमारा गलत हो गया। तो हम लोग यहाँ पर स्केल क्या रखते हैं, 1 centimetre is equal to 10 centimetre रखेंगे। तो 1 centimetre is equal to 10 crore हमारा जो रहेगा ये स्केल रहेगा हमारा, क्योंकि यहाँ पर पॉपुलेशन जो है हमारा वो करोड़ में गिवन है, तो इसीलिए हम लोग 1 सेंटीमीटर को 10 करोड़ मान ले रहे हैं। तो अब हम लोग को क्या करना है, सिंपली इस जितना भी डाटा गिवन है उसको 10 से हम लोग डिवाइड कर देंगे। तो ये बहुत आसान होता है डिवाइड करना। क्या करना पड़ेगा, तो यहाँ पर एक डेसिमल है तो इसको हम लोग इधर से साइड शिफ्ट कर देंगे, तो यहाँ का जो डाटा आएगा वो 2.3 सेंटीमीटर आ जाएगा। फिर वैसे ही इसको करेंगे तो 2.5 सेंटीमीटर आ जाएगा, इधर करेंगे तो 2.5 सेंटीमीटर, यहाँ करेंगे 2.7 सेंटीमीटर। ऐसे ही करके हम लोग सिंपली सारा ही डाटा को यहाँ पर क्या कर लेते हैं, सेट कर लेते हैं अपने हिसाब से, जैसे जैसे गिवन है, जो भी नीड है यहाँ पर उस हिसाब से हम लोग सारे डाटा को यहाँ पर सेट कर लेंगे। ठीक है, तो फिर देख रहे हो आप लोग, मैं जिस तरह से कर रही हूँ उस तरह से आप लोग भी ऐसे कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पर हम लोग को बिना कैलकुलेटर की मदद से भी ये हो जाएगा सिंपली, और सब जगह हम लोग सेंटीमीटर ले लेंगे। तो यहाँ पर हमारा जो स्केल है वो बन के यहाँ पर तैयार हो गया है। अब हम लोग को इसको क्या करना है, सिंपली क्या करना है, इसको लेके यही डाटा के बेसिस पे हम लोग को अपना line Graph ड्रॉ करना है। तो चलिए देखते हैं line Graph कैसे बनता है। पॉपुलेशन जो ये हमारा दिया हुआ है वो हम लोग देखेंगे कि पूरा 11 कॉलम्स में है। और line Graph बनाने के लिए हम लोग सबसे पहले यहाँ पर एक 11 सेंटीमीटर का लाइन ड्रॉ करेंगे। तो हम लाइन ड्रॉ करते हैं, पहले देखते हैं यहाँ से 11 सेंटीमीटर का। तो ये 11 सेंटीमीटर का लाइन हो गया। इसको बाद में डिवाइड करना ही पड़ेगा, इसलिए मैं अभी इसको एक एक सेंटीमीटर पे डिवाइड कर ले रही हूँ। तो जैसे ये एक एक सेंटीमीटर का यहाँ पर डिवीजन दिख रहा है, वैसे ही हम लोग को भी यहाँ पर डिवाइड कर लेना है। यानी हर एक एक सेंटीमीटर को डिवाइड करके 11 सेंटीमीटर तक हम लोग को डिवाइड करना है। अगर हम लोग चाहें तो एक सेंटीमीटर एक्स्ट्रा ले लेते हैं, क्योंकि हम लोगों को बाद में क्या करना पड़ेगा, इसको एक कॉलम में बंद करना पड़ेगा। तो ये हमारा हो गया इधर साइड का, आप लोग देख रहे होगे। तो वैसे ही हम लोग ऊपर में भी जो हमारा डाटा था, स्केल सेट किया था हम लोगों ने, तो वहाँ पर हम लोगों ने क्या किया था, ऐसे ही सेट किया था। तो फिर 11 सेंटीमीटर का हम लोग यहाँ भी एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं और इसको भी वन वन सेंटीमीटर पे हम लोग डिवाइड कर लेते हैं इक्वली। देखो मैं ये बना रही हूँ प्लेन पेपर में, अगर आप चाहो तो ग्राफ में भी बना सकते हो, वो कॉलेज पे डिपेंड करता है कि वो आपको किस चीज़ पे बोले बनाने के लिए। तो मुझे यहाँ पर प्लेन पेपर में बनाना ज़्यादा कंफर्टेबल लगा, इसलिए मैं प्लेन पेपर यूज़ कर रही हूँ। अगर आप चाहो तो ग्राफ भी यूज़ कर सकते हो। तो ये हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर से भी एक सेंटीमीटर जो है वो थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे, क्योंकि हम लोग को बाद में इसको मैच करना है। देखो तो ये हो गया। यहाँ पर हम लोग सिंपली ज़ीरो लिखेंगे और इस साइड जो हमारा जा रहा है लाइन, यानी कि तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, पॉपुलेशन को रखेंगे। पॉपुलेशन का जो ईयर है उसको रखेंगे। तो सबसे पहला ईयर हमारा था 1901, तो 1901 लिखेंगे। फिर 1911 था, फिर 1921 था, फिर 1931 था। ऐसे करके हम लोग इसको यहाँ पर पहले मेंशन कर लेंगे। तो हम लोगों ने यहाँ पर सभी जितना भी हमारा ईयर था उसको लिख लिया है। ईयर लिखने के बाद हम लोग यहाँ पर क्या कर देंगे, ईयर को मेंशन कर देंगे और ऐसे एक लाइन ड्रॉ कर देंगे। इसका मतलब होता है कि जो ईयर है वो इस डायरेक्शन से लेके इस डायरेक्शन में बढ़ रहा है। उसी तरह से अब हम लोग नेक्स्ट क्या करेंगे, ये हमारा जो एक्सेस है वहाँ पर हम लोग को पॉपुलेशन को रखना है। तो पॉपुलेशन के लिए जो स्केल लिया था हम लोगों ने one centimetre is equal to ten crore लिया था। तो उसी हिसाब से हम लोग यहाँ पर टेन टेन के इंटरवल पे जितना भी पॉपुलेशन दिया हुआ उसको रखेंगे। तो सबसे पहला हमारा जो पॉपुलेशन होगा वो टेन हो जाएगा, फिर ट्वेंटी रहेगा, थर्टी रहेगा, फोर्टी रहेगा, ऐसे ही करके हम लोग सभी को यहाँ पर फिल करेंगे। फिल हो जाने के बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ भी इस एक्सेस पे पॉपुलेशन इन करोड़ लिख देंगे, क्योंकि ये वाला जो एक्सेस है ये पॉपुलेशन दिखा रहा है और यहाँ पर जो एक्सेस है वो ईयर को डिनोट कर रहा है, इसलिए हम लोग यहाँ पर लिख देंगे। और एरो इस डायरेक्शन में दिखाने का मतलब यही है कि जो हमारा पॉपुलेशन है वो नीचे से लेके ऊपर की तरफ बढ़ते जा रहा है। तो अपना डाटा देखेंगे तो 1901 का जो ईयर है हमारा, उसमें हम लोगों को स्केल लेना है 2.3 सेंटीमीटर का लेना है। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, दो सेट स्क्वायर्स जो हमारा होता है उसको हम लोग यहाँ पर लेंगे, तो उसको हम लोग को यहाँ पर प्लेस कर देना है पहले से।
तो प्लेस करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, जो फर्स्ट डाटा हमारा गिवन है, फर्स्ट डाटा था हमारा 2.3 सेंटीमीटर के आसपास, तो हम लोग इसको यहाँ पर प्लेस करेंगे, यानी कि जो 1901 का डाटा है वहाँ पर हम लोग सेट स्क्वायर को रखेंगे और इसके बाद हम लोग को क्या करना है, 2.3 सेंटीमीटर लेना है। तो यहाँ पर देखेंगे ये एक सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर, तो दो सेंटीमीटर हो गया हमारा। और इसके बाद one two three, three centimetre जो हमारा यहाँ आ रहा है उसको लेके हम लोग यहाँ पर इसको प्लेस कर देंगे। तो ये हमारा फर्स्ट पॉइंट यहाँ पर लग गया है, देखेंगे हम लोग। तो उसी तरह जो हमारा सेकेंड डाटा है, सेकेंड डाटा हम लोग देखते हैं तो 2.5 सेंटीमीटर है, जो कि ईयर है 1911 का। तो उसमें अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग इसको थोड़ा सा आगे मूव करते हैं, यहाँ पर सेट स्क्वायर को रखते हैं, एकदम स्ट्रेट प्लेस कर लेंगे। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, 1911 का यहाँ पर हमारा डाटा दिख रहा है, उसको हम लोग क्या करेंगे 2.5 पे ले जाएंगे। तो हम लोग देखेंगे यहाँ पर 2.345, तो यहाँ पर हमारा 2.5 आ रहा है। देखिए इसको अच्छे से प्लेस कर लेंगे ताकि ये बैलेंस डिसमिस ना हो, ठीक है। तो फिर ये वन सेंटीमीटर, टू सेंटीमीटर यहाँ पर हमारा आ रहा है कुछ, तो इसको हम लोग यहाँ पर सेट स्क्वायर को मूव करते हुए लाएंगे और कुछ इस जगह पर हमारा 2.5 आ रहा है, तो हम लोग इसको यहाँ पर प्लेस कर देंगे। तो ये देखेंगे हमारा टू पॉइंट्स लग गया है। तो ऐसे ही करके बाकी सारे पॉइंट्स को भी हम लोग जल्दी जल्दी प्लेस कर लेंगे। हम लोग ये डाटा को चाहें तो स्केल से भी मेंशन कर सकते हैं। जैसे हम लोग देखेंगे 1917 का जो डाटा है हमारा, 1917 का डाटा है 5.4 सेंटीमीटर का है। तो हम लोग चाहें तो अगर इसको यहाँ पर प्लेस करेंगे और 5.4 को यहाँ पर हम लोग मेज़र कर लेंगे। जैसे देखेंगे एक दो तीन चार पाँच और 5.4 हमारा यहाँ पर आ गया, तो इसको हम लोग यहाँ पर मेंशन कर लेंगे। तो ऐसे भी हम लोग कर सकते हैं, लेकिन स्केल से करने में क्या होता है, ये जो लाइन यहाँ सीधा जा रहा है, हो सकता है कहीं और पॉइंट लग जाए थोड़ा सा, अगर स्केल सीधा ना प्लेस किया गया हो तो। तो इस तरह से हम लोग कर सकते हैं, लेकिन मैं प्रीफर करूँगी कि आप लोग ज़्यादातर सेट स्क्वायर से ही यूज़ करना। तो हम लोग यहाँ पर देखेंगे सभी पॉइंट्स को हम लोगों ने प्लॉट कर लिया है एक एक करके। तो हम लोग अब क्या करेंगे, तो ये जितना भी पॉइंट्स प्लॉट किया गया है इसके साइड में एक ऐसे सर्कल हम लोग यहाँ पर प्लॉट कर देंगे ताकि हम लोग को पता चल जाए कि यहीं पर वो सर्कल है, यानी यहाँ पर पॉइंट हमारा प्लॉट किया गया है। तो ऐसे देखने में भी सुंदर लगता है, तो इसीलिए हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पर पॉइंट्स को ऐसे गोल सर्कल में यहाँ पर रिप्रेजेंट कर दे रहे हैं। अब हम लोग को क्या करना है, स्केल की मदद से जितना भी पॉइंट्स है उसको हम लोग को यहाँ पर कनेक्ट करते जाना है। तो फर्स्ट ऐसे हम कनेक्ट करेंगे, फिर उसके बाद हम लोग देखेंगे दूसरा जो पॉइंट है उसको भी ऐसे कनेक्ट कर देंगे, फिर थर्ड पॉइंट जो हमारा है उसको भी हम लोग ऐसे प्लेस करके कनेक्ट कर देंगे। हम लोग को ये बस ध्यान देना है कि ये हम लोग अभी जो भी कर रहे हैं ये काम स्केल से करना है, फ्री हैंड नहीं करना है। इसीलिए इसको Line Graph बोल रहे हैं ना, क्योंकि इसमें हम लोग को लाइन दिख रहा है। तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि जिस तरह से मैं कर रही हूँ एक एक करके जितने भी पॉइंट्स हैं हमारे वो सबको हम लोग यहाँ पर प्लेस करते जा रहे हैं और उसको मैच करते जा रहे हैं। तो सिंपली हमको बस यही काम करना है। जैसे हम लोग देखेंगे कि एक पॉइंट एक पॉइंट ऐसे करके प्लॉट कर देंगे और ये हो गया हमारा लास्ट पॉइंट। तो हम लोग देख रहे हैं कि ये एक अच्छा सा लाइन अच्छा से तैयार हो गया है। तो ये हो गया हमारा Line Graph बन गया, जो भी डाटा हमारा दिया था उसका। अब हम लोग को नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, इसको एक हम लोगों को बॉक्स में कन्वर्ट कर देना है। तो हम लोग देखेंगे यहाँ पर जो मैंने एक सेंटीमीटर एक्स्ट्रा लाइन लिया था, वहाँ से हम यहाँ पर इसको एक लाइन ड्रॉ करेंगे और यहाँ जो एक सेंटीमीटर एक्स्ट्रा लिया था वहाँ से यहाँ पर एक एक्स्ट्रा एक लाइन ऐसे ड्रॉ करेंगे। तो देख रहे हैं कि ये एक बॉक्स में अब कन्वर्ट हो गया है। तो ये हो गया हमारा बेसिकली जो Line Graph था वो। अब ये Line Graph हो जाने के बाद हम लोग इसके ऊपर में कुछ लिखना पड़ेगा। क्या लिखेंगे हम लोग, तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं। यहाँ हम लोग पहले तो सिंपली लिख देते हैं Line Graph. तो देखेंगे ये हो गया हमारा Line Graph. ये जिससे इसको समझ में आ जा रहा है कि ये Line Graph है। तो Line Graph में हमारा यहाँ क्या शो हो रहा है, तो हम लोग को देखना पड़ेगा, क्या लिखना पड़ेगा, line graph showing trend of population growth in India. यानी कि ये जो हमारा Line Graph है ये शो कर रहा है कि पॉपुलेशन का क्या ट्रेंड है इंडिया में। तो इससे हम लोग पता लगा ले रहे हैं कि जैसे हम लोग देखेंगे ईयर 1911 से बीच जो पॉपुलेशन है वो थोड़ा स्टेबल ग्रोथ है, लेकिन जैसे ये 51 और 61 ईयर को क्रॉस करते हैं ये बहुत रैपिडली ये ग्रोथ होने लगा। तो यही हमारा Line Graph में यहाँ पर शो हो रहा है, line graph showing trend to population growth in India. अब हम लोग को क्या करना है नेक्स्ट काम, यहाँ पर हम लोग इसका एक स्केल बना देंगे। तो यहाँ पर हम लोग लिखते हैं स्केल, और हम लोग जानते हैं स्केल हम लोगों ने कितना लिया था, 1 सेंटीमीटर टू 10 करोड़ लिया था। तो ये हम लोग यहाँ पर लिख देंगे और सिंपली क्या करना है, इसको एक बॉक्स में कन्वर्ट कर देना है। तो बस यहाँ पर हो गया हमारा ये Line Graph कंप्लीट। तो देखेंगे हम लोग यहाँ पर हमने स्केल भी यहाँ पर रख दिया। तो अब हम लोग देख रहे हैं जैसे कि ये हमारा हो गया Line Graph, जैसे ये यहाँ से ट्रेंड यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं, उसी तरह से देख रहे हैं कि ये हमारा Line Graph का कंप्लीट हो गया। यहाँ ऊपर में हम लोग बस लिख देंगे line graph showing trend of population growth in India, और इसी के साथ ये Line Graph हमारा कंप्लीट हो गया। आई होप आप लोगों को ये वीडियो समझ में आया होगा। अच्छा लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट कर देना, और अगर चैनल बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा है और ऐसे यूजफुल वीडियो आप लोग को चाहिए तो Subscribe भी कर देना।